केटला समाज के द्वारा पूरे भारत वर्ष में या परब मना जाता है केटला समाज के लोग इसे ओनम के नाम से प्रसिद्ध है जिस जगह में खड़े है ओनम का प्रसाद जहां पर सबको दिया जाता है वहां द्रिश है जिसमें चावल है डाल है और जो यहा है रसम और नाना परकार की सबजी है यह क्या प्रसाद वाद जाखें त्रिशन का प्रस्ट शप्रत शप्रसाद बसमाना पर घ्रल सम्सेंर अ क्या नहीं थे शीम्यनor को और जो यहां जो पूजा किया गया है एही ओनम का बहुत बड़ा बिशेश फूजा होता है थे ड्रेस कोजी जो पहने है यहां बाहर आने के बाद में सारी वागर सब निकल गया ने तो मेरा गुजूरलाओं सब वैसे ही किया हुआ है कि वुंडू से बहता है यह पूरा ट्रेशनल ड्रेस पहने हुए केरल में इसी पहनते हैं कितना अच्छा लग रहे हैं कितना साल से आप आ रहे हैं पचाट साल हो गया कितना उमर में आय था यहां पर जब फश्ट बार यहां पर आप लो जब परसाद का रहे थे तो उस समय कितनी संखिया थे कितना से शुरुआत किया गया था सो जन दो सो जन पचाश जन परसाद का रहे हैं इसकी शुरुआत कितने संखिया सिरुआता यह अगर आप केरला समाजा का पुराना चरितर देखेगा तो शुरुआत चार सो पांट सो सुरू हुआ था आज के तारिक में डेड़ हजार दो हजा सवा दो हजार के करीब हो गिया इसलिए कि इसमें अंगिनत मलाली के अलावा आप और हम जैसे परिचित व्यत्यों का भी इसमें हम लोसमें पूर्वक आदर से सम्मान से उनको बुलाए गिया है और किला रहा है इसमें नंड मलाली चोड़के भी चोड़ी परसंट वैसे विट्टिगण है जो मलाली नहीं होते हुए भी हम लोग के भाईचारा कर आज के तारिक में दो हजार से उपर निकल सकता है और सबसे बड़ी चीज है कि वहां द्रिश्च वहां आयोजन धार्मि हर देश में हर खोने कोने में बनाए जा रहा है केरल के लोग तो मनाते हैं केरल के साथ साथ जो अधर काश्ट है सोसल मीडिया के कारण आज वहां भी जान चुके हैं और वहां भी इस पर अपका अनधन ले रहे हुए यही कारण है कि जिनकी शुरूआत 400 लोगों से किया ग झाल, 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 झाल.